तरदोफ्तों स्वागत आप सबक्काईबार फिर्शे आपके अपने यूटूब चैनल नवीन मलीक हरियान विकर तो आपको एक experience मिले यहां से कि अगर आप सोशल मीडिया पर आए हो तो कुछ से यहां से benefit है या नहीं है है तो क्या benefit है कितना benefit है किस तरह से benefit है और आप किस तरह से उठा सकते हो benefit है और जो अधर यूटूबर चले वे हैं, वो किस तरह से उठाने लगे वे हैं, बेनिफिटे, और इसमें बेनिफिट है, तो कितना है, किस तरीके से है, तो वो सारी डिटेल आपके लिए हम लेके आते रहेंगे, और आज फिर ऐसे ही एक और यूटूबर बेंड के पास आए व तो सभी एक टारगेट सेट करते हैं और उसी के साथ आते हैं, कोई ये लगा लोगी मोज मस्ती में, मोज मस्ती में तो ये लगा लोगी जो बच्चे हैं, बच्चे ही आ सकते हैं, और जो बड़े हो जाते हैं, उनके लिए तो जिम्मेवारी आ जाती है, तो फिर वो तो दो लो आपने करेंगे। जाएगा तो फिर आज चलते हैं बेहन के पास और इन से जानेंगे खुद इनी से इनका नाम और इनके चैनल का नाम और इनकी यूट्यूब जरुनी तो वेश्चार सभी को तो सबसे पहले तो अपना नाम बता दीजिए मेरा नाम पर मिला है और मेरे चैनल का नाम मादो तो सूब्टों के साथ साथ और भी बिया कुछ काम करें है और और यहां कि पहले थी मेरी मंदी एरिया में लव्लसयर के बिल्कूल बीच में यहां किया है सेर kiता зарके शबड़ा बार हमारा थूड़ा सा बड़ा प्राठ ता फिर हम ने यहां बनाया खुछ इंदर स्कूल तो बच्चों की सुले will के प्रोपर इडर्स बता दो डू कर दो गिंवागाSecond रिख अपर प्रोपर एडर्स मार 화ोली चैल्ड स्कूल के बिल्कुल सामने वाली गली में आगे आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा ठीक है और नहीं तो सक्रीन पे नंबर दिया हुआ है अगर आपको कुछ भी प्रेशा नहीं आती है या आप यहां पे आना चाहते हो तो कॉल कर सकते हो नंबर पे ठीक है हर टाइम अवेलेबल रहेंगी मालों किसी टाइम पे ना फ आ क्वल में लास्ट यहर बनाया है एक साल किया सोच के आपने चेनल पना अपने बिजनस की लिए विए कम कर रहे हैं किसी भी कालोनी विए क्रें किसी उयर क रहे हो अगर हम हैं सहर तक ही रहेंगे लेकिन अगर यूट्व पर आते हैं ही तो हम ऑल तो आप जैसे ही वहां पे पहुंच जाओगे और वहां पर देख सकते हों कि यह किस तरह के collection रखते हैं और अगर आपको मंगवाना है तो जैसे कि आपको पता है social media पे आए हैं YouTube पे आए हैं तो और इंडिया अगर चाहे आप कहीं पे भी बैठे हो आप यहां से मंगवा सकते हो अगर जो भी आपको पसंद आता है इनके चैनल पर विजिट कीजिए क्योंकि चैनल पर विजिट करने से जैसे ही मैं बार-बार बताता हूं कि बेनिफिट यह होता है कि मान लोगी आपको कोई भी क्लेक्शन पसंद आता है तो आप इनके चैनल पर जाओगे ट्रेंडिंगे क्लेक्शन डेली आती रहती है विडियो तो वहां से जो भी पसंद आता है आप मंगवा सकते हो और ओडर वगरा जो भी प्रोसेस रहेगा वो इनक्लूड हो जाते है और जो डिलिवरी होते है वह हमारी ओल इंडिया में होती है ठीक है देखो जिसको भी पसंद आता है इनकी एक वीडियो और बढाएंगे जिसमें इनके कुछ दिखाएंगे तो कि उनसे एक आपको आइडिया हो जाएगा कि यह किस तरह के क्लेक्शन रखते हैं यहां पर जो सोनीपत से हैं या सोनीपत के नियरस्ट गाउं से हैं वो यहां पर आ सकते हैं आके भी यहां पर कपड़ा देख सकते हैं क्योंकि एक यहां पर आने के बाद जो कपड़ा देखो गे उसमें और जो वीडियो है उसमें थोड़ा सा अंतर दिखता है तो यहां पर आओगे तब आपको सब कुछ समझ में आएगा और जो दूर बैठे हैं जिनको पसंद आता है सब को पता कपड़ेगा आज के दिन तो तो वहां पर मंगवा सकते हैं और इसके बाद जैसे की बात करेंगे कि आपने एक साल हो गया इस पर सोशल मेडिया पर अभी बारासो तेरासो क्या सब्सक्राइब दोजार और है लेकिन थोड़ा सा गया के स्टीचिंग की वजह से का काम साथ में उदर प्रेसर जादा आजाता है तो इधर का काम चुट जाता है लेकिन सोशल मीडिया पे तो वह है कि आगर आप डेली वीडियो डालोगे तो ग्रोथ होगी, अगर नहीं डालोगे तो नहीं होगी जैसे आपने स्टीचिंग का काम चिलाया हुआ है इसको प्रफट डेली करोगे तो ग्रोथ हो जाएगी ना करोगे तो वहां से इंकम कहां से आएगी इसी तरह क्लोटिंग का है तो सोशल मीडिया पर कोशिश करो कि एक्टी रो हर टाइम और डेली यह पांच मेंट दस मेंट निकाल के एक वीडियो दो डालो आप स्टेचिंग का करते रो तीन-चार महिने का ग से इंकम करता है तो इसी तरह से आप सोशल मीडिया पर डेली यहां पर काम करोगे तो आप बेनिफिट उठा पाऊगे नहीं तो कोई बेनिफिट नहीं होगा यहां से तो वह ध्यान रखें और मान लोगी कोई और सोशल मीडिया पर आना चाहता है या यूट्यूब चैनल उपन करना चाहता है तो उनके लिए क्या सला देंगे बिया कि बहुत अच्छा काम है सोशल मीडिया पर आना उसमें यह देखो कि मेंडक की तरह है कुए का मेंडक ना बनके भार निकलो थोड़ा सा बार की दुनियादारी समझाएगी एक दूसरे के विचार पता लगेंग आती है तो कई्ज लेकिन वीडियो डालने से मेरी शौप मेलब नोगल बर दैक्ते हैं उससे बब ज्लत आए नहीं हमें और लोकल में विभी बहुत जैदा गया तो इसलिए जैसे कि आपका मालोगी कोई भी काम है, जो भी आप काम करते हो, उसको सोसल मीडिया भे लेकि आ सकते हो, आपका मालोगी चैनल इतना नीच लेगा, लेकिन उससे पहले आपकी साइध इंकम स्टार्ट हो जाएगी, और मैंने बहुत सारे ऐसे चैनल देखे हैं, ज तो इससे, चैनल से, तो वो तो दान में दे देते हैं, कि हमारी इतनी इंकम है, तो वो तो दान में ही दे देते हैं, ऐसे ऐसे भी चैनल है, तो आप अपने प्रोड़क्ट को लेकि आओ, और आपका जो पहला जो पार्सल है, कितनी दिनों के बाद आ गया था सोसल मीडिया स पहले दिनों का बया मैंने फर्स्ट वीडियो ही डाली थी तो मेरे को बिल्कुल अच्छे से याद है जो मेरा फर्स्ट ओर राथा वो फ्रीदाबाद से उमा नाम की उरत का आया था पहली वीडियो से आगा देखिए आपको भी पता चल गया अगर आप पहली वीडियो डालो है वो तो अलग है थीक है तो यूट्यूब के वे जैसे पार्सल निकाल गेंगे एक आइडिया लगा सकते हैं कि एक जैसे कोई भी क्लोथ है उसमें सो रुपे का एक एवरेज मान के चलते हैं तो हंड़र में इन्होंने कुछ ना कुछ यहां से कमाया है साहे यूट्यूब की जोब देवाले हो पांस हजार की जोब दिलवाद हो तो उससे बेस्ट है कि आप एक साल कंटिनू यहां पर मैनेट करो ठीक है और आप यहां से इंकम ले सकते हो तो लास्ट में जो मारे वीवर हैं उनको एक अच्छा सा क्या मैसेज देना चाहूंगी बिया देखो कोई हम काम करें इस काम को हम 100% दें अगर हम उसके साथ टाइम पास करेंगे तो काम भी हमारे साथ कांटी करेंगा कुछ भी काम करो चिसπό्छा altogether सफेज गारन्टीendra की math सब्सक्राइब कर ले और जो बहन का चैनल है उसको भी सब्सक्राइब जरूर कर ले उससे आपको बहुत ही बेनिफिट हो सकता है और अगर आपको सब्सक्राइब कर सकते हैं तो फ्रेंट्स मिलेंगे एक और अच्छी वीडियो में तब तक के लिए टेक के रहें और बाए बाए बाए